Sieve and screen जो ग्रैनुलेशन में यूज होती है उनका Procurement किस तरह से किया जाता है, Procurement करने के बाद Coding उनका किस तरह से किया जाता है, Inspection, Usage, Cleaning, Retrieval, अगर Sieve इंटीग्रिटी फेल होती है तो Destruction किस तरह से किया जाता है। तो ये सभी इस वीडियो में मैंने कवर किया है। तो दोस्तों ये वीडियो थोड़ा बड़ा हो सकता है, तो प्लीज़ ये सभी चीज़ें समझने के लिए बने रहिए वीडियो के अंत तक। तो मैं इस वीडियो में जो ये चीज़ें आपको बताने वाला हूँ, तो शुरू करते हैं। चलो अपने स्क्रीन के ऊपर।
तो दोस्तों यहाँ आपको procurement, receipt, coding, inspection, usage, cleaning, storage, inventory, integrity and destruction of sieves and screen in manufacturing area, इतना सारा मतलब कि किस तरह से हमको प्रोक्योर करना है, रिसिप्ट कैसे करना है, Coding, Inspection, फिर उसका Usage, Cleaning, स्टोरेज और इन्वेंट्री किस तरह से मैनेज करनी है, ये सभी इस वीडियो में कवर किया है। तो दोस्तों सबसे पहले visually check the integrity of sieve screen before and after use. जब भी आपको Sieve and Screen जब भी लेना है तो उससे पहले आपको उसकी इंटीग्रिटी चेक करनी है। क्या करनी है? इंटीग्रिटी, ये वर्ड बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इंटीग्रिटी जब भी आपको लेना है Sieve Screen बिफोर और आफ्टर, ये बहुत ही अहम है, आपको चेक करना ही करना है। हो सकता है इशुएंस करने से पहले खराब हो, हो सकता है Usage करने के बाद हो, ड्यूरिंग ऑपरेशन हो, आफ्टर Cleaning हो, ड्यूरिंग Cleaning हो। तो इसके लिए before and after integrity check करना बहुत ही आवश्यक है, जरूरी है। तो दोस्तों check the check and ensure all tube lights are in working condition and wheel of sieve inspection trolley should be lock while operation. मतलब ये आपको यहाँ इमेज में दिख रहा है कि ये आपकी जो Inspection ट्रॉली है, Inspection ट्रॉली को जो लॉक मतलब कि दिया गया है वो उस कंडीशन में होना चाहिए। अगर नहीं होगा तो हो सकता है कि फिर वो मूवमेंट करेगा और आपको वो जो Inspection करोगे वो दिक्कत हो सकती है। ये Inspection Sieve Inspection हुड है या किट बोलो, ये यहाँ बैक साइड में ब्लैक बैकग्राउंड है, ठीक है, और ऊपर से इल्यूमिनेशन मतलब कि लाइट आता है और इसके अगेंस्ट में आपको लाइट, लाइट के अगेंस्ट में आपको ये सिव यहाँ रख के उसका Inspection करना होता है। Switch off the sieve inspection hood light if not in use. अगर आपको Inspection नहीं कर रहे हो तो आपको ऑपरेशन, बिना ऑपरेशन के लाइट स्विच ऑफ कर देनी है। Manufacturer shall specify in house coding details for respective sieve screen in MOC, calibration and other certificates. आप जिससे Sieve and Screen ले रहे हो तो उससे आपको जो आपका Coding होगा, जो एमओसी सर्टिफिकेट होगा, कैलिब्रेशन सर्टिफिकेट होगा, तो ये सभी चीजें आपको मैन्युफैक्चरर को मांगनी है, वो दे देगा। उसके हिसाब से आपके अलग-अलग इन हाउस आप जो भी, आ, स्टैंडर्ड्स है वो रख सकते हो। Handle sieve screen carefully during usage and cleaning. Avoid touching sieve screen surface with any type of sharp object. आपको किसी शार्प ऑब्जेक्ट को टच नहीं होने देना है। अगर हो जाएगा तो क्या हो सकता है कि डैमेज होने के चांसेस होते हैं, तो इसलिए आपको अवॉइड कर देना है। तो आपको अभी यहाँ Procurement देखना है कि इस तरह से आपको ऑर्डर करना है। ये यहाँ आपको चेक करना है कि किस तरह से आप Procurement करोगे, उसके क्या-क्या, क्या उसका तरीका है। Officer executive production shall raise the requisition for procurement of new sieve screen as per the required specification along with in-house coding details. आपको sieve का साइज मतलब जो सिफ्टर होता है, सिफ्टर का साइज देना है। Sieve का अगर Coding मंगवाते हो तो Coding क्या है, sieve नंबर क्या आएगा, कौन से साइज में है वो देना है, ठीक है। और स्क्रीन रहेगा तो सेम स्क्रीन कौन से टाइप में है, मल्टी मिल की है, क्वाड्रो मिल की है, को मिल की है, इस तरह से, और उसका नंबर क्या रहेगा और उसका MOC, MOC SS contact part में है तो एस एस 316 का ही आएगा। तो ये आपको पहले ही उनको स्पेसिफाई कर देना है। ये सभी आपको सब मेंशन करने के बाद फिर आपको वो जो पीओ बना के आपको सेंड कर देना है परचेज डिपार्टमेंट को। Send approved requisition to purchase department for raising purchase order. तो हमने उनको भेज दिया, फिर वहाँ से पार्टी से जो भी आपने आपका रिक्वायरमेंट था वो वहाँ बना दिया और आपको आ गया। आने के बाद आपको receipt, operator production shall receive new sieve screen from engineering and verify the details as per the purchase order. जो परचेस ऑर्डर में हमने दिया था उसके हिसाब से है कि नहीं वो एक बार वो चेक करेगा।
Operator production shall clean new sieve screen. Operator production shall record the inventory details of. तो जो भी अभी फर्स्ट टाइम आई है तो आपको उसको पहले क्लीन करना है और क्लीन करने के बाद फिर आपको उसको डिटेल्स में लिख देना है। तो sieve and screen inventory, तो ये जो किसमें लिखना है, अनेक्जर फर्स्ट में। अनेक्जर फर्स्ट ये है सीरियल नंबर, sieve और स्लैश स्क्रीन आईडी, यहाँ जो आपने आईडी दिया था या यहाँ आने के बाद देते हो तो ये आईडी, किसने किया है Inspection, डन बाय और ड्यू ऑन कब है, done by sign and date, checked by sign and date और remark. Operator production shall inspect new sieve screen as per the annexure 2. Transfer clean sieve screen in polybag. ठीक है, write all details in on clean status label affix on sieve and screen. Transfer the sieve and screen into the storage cabinet, जहां आप रखते हो उसमें आपको ट्रांसफर कर देना है। फिर आता है उसको Coding. आपको अभी Coding किस तरह से करना है, तो Coding में देखो sieve का अलग Coding होगा, स्क्रीन का अलग Coding होगा। तो ये किस तरह से Coding करते हैं तो यहाँ मैं आपको one by one step by step बता देता हूँ। तो screen numbering for super mill shall be done as S M for stand for super mill slash X X slash Y Y slash triple Z. तो S M stand for super mill, X X होता है उसका स्क्रीन साइज, जो साइज ऑफ स्क्रीन है point five, one M M, one point five, two M M, two point five and so on. ठीक है, वाई वाई होता है ईयर का लास्ट टू डिजिट, यानी कि जैसे कि 2024 चल रहा है तो टू फोर होगा, 23 चल रहा है तो टू थ्री होगा। Z triple Z stands for serial number है, ये जीरो जीरो वन इस तरह से आगे बढ़ता रहेगा। Screen numbering of cone mill shall be done as C O slash X X Y Y triple Z. यहाँ सुपर मिल के लिए एस एम था, को मिल के लिए सी ओ आ गया, बाकी सेम है। फिर अभी आता है sieve numbering shall be done sieve number, ठीक है, as follows S S slash X X slash Y Y hash slash triple Z. तो ये sieve नंबर किस तरह से होता है, S S stand for sifter sieve, ठीक है, तो इसमें sifter X S stands for sifter diameter in inch, that is 24 inch and 30 inch. तो यहाँ sifter sieve के लिए हो गया। यहाँ दोस्तों S S for sifter sieve हो गया, ठीक है। फिर बाद में आपको लिख देना है 24 इंच है या 30 इंच है। फिर Y Y X, Y Y hash में लिख देना है आपको sieve साइज, मेश साइज, जैसे कि 10, 12, 14, 18, 24, 30, इस तरह से आगे जो भी आपका sieve नंबर होगा वो वहां लिख देना है। और triple Z stands for serial number होता है, 001, 002, इस तरह से। Screen numbering for multimill shall be done as M M slash X X slash Y Y slash triple Z. तो M M stands for multimill, ठीक है। और यहाँ एक्स एक्स मीनिंग होता है साइज ऑफ स्क्रीन 0.5, 1 एम एम, इस तरह से जो भी आपका स्क्रीन साइज होगा वो लिख देना है। वाई वाई होता है 2 डिजिट ईयर का और ट्रिपल जेड होता है सीरियल नंबर का। तो ये हो गया सभी का Coding. Coding में हमने देखा को मिल, सुपर मिल, sifter sieve और मल्टी मिल का स्क्रीन का Coding अलग-अलग है। तो इनको Coding को अलग-अलग हमको जैसे हम हमारा इन हाउस एसओपी है उसके हिसाब से Coding करना है। अभी चलते हैं Inspection की तरफ। Procedure for inspection of sieve through the sieve inspection hood. मैंने आपको पहले ही फर्स्ट पेज में आपको sieve का जो Inspection हुड होता है, Inspection किट बोलो, ये Inspection किट है, इसमें आपको किस तरह से Inspection करना है। Transfer new clean sieve near to the inspection kit. Visually check the and, uh, ensure cleanliness of the sieve inspection hood. Connect the power supply and switch it on. आपको जो Inspection किट है, हुड है, वो क्लीन है कि नहीं पहले चेक करना है। आपका sieve वहां लेके जाना है, उसका पावर सप्लाई ऑन कर देना है। Check the details specified on clean status label affix on sieve. जो क्लीन स्टेटस लेबल रहेगा उसके हिसाब से आपको उसको पहले sieve को चेक करना है। Insert the sieve into the inspection hood base. जो बेस होगा उसमें आपको बेस मतलब दो रॉड होंगे, उसके अंदर आपको sieve रख देनी है, लाइट ऑन कर देना है। Visually inspect sieve using sieve inspection hood for integrity of wire and intactness of silicone molding. जो आपका वहां sieve रखोगे तो उसका जो इंटीग्रिटी चेक करनी है, जो वहाँ जो वायर होता है sieve का उसका इंटीग्रिटी है कि नहीं है, सिलिकॉन मोल्डिंग की इंटीग्रिटी सही है कि नहीं। Visually inspect the sieve using sieve inspection hood for stains, physical appearance, Wire weaving defects such as, अभी डिफेक्ट्स sieve के क्या क्या है? Broken hole, broken wire, weaving of impurity, wire twisting, wire doubling and knot bulging. ठीक है, नॉट मतलब जो गांठ होती है उसकी बल्जिंग आई है क्या, वायर डबलिंग है क्या, एक से एक ऊपर दूसरा वायर है क्या, वायर ट्विस्ट हुआ है क्या, या कोई उसमें खराबी और कोई है क्या, ब्रोकन टूटा हुआ है क्या, होल है क्या, इस तरह से आपको उनके सभी डिफेक्ट्स चेक करने हैं। If any defect observed, reject such sieve and inform to engineering store or manufacturer for necessary action or replacement. अगर आपको वो sieve जो इसमें जो आपने Inspection करने के बाद जितने भी सारे डिफेक्ट्स मिले, अगर आपको उनको समझ लो रिजेक्ट करना है या आप चाहे तो जो मैन्युफैक्चरर है उसको बोल के उसको आप कंप्लेंट कर सकते हो या रिप्लेसमेंट ले सकते हो। मेजरमेंट ऑफ मेश साइज, अभी मेजरमेंट करना है मेश साइज को किस तरह से करते हैं। Calibrated linear mesh counter with magnifying glass shall be used to measure the mesh size of a sieve. Sieve का मेजरमेंट, मेश साइज मेजरमेंट करना है तो आपको लीनियर मेश काउंटर लगेगा, मैग्नीफाइंग ग्लास लगेगा। Linear mesh counter with magnifying glass having graded slots 1 inch, one and half मतलब कि आधा और वन बाय फोर्थ, ठीक, shall be used for measure the mesh size. Remove new sieve from polybag, place on a sieve inspection hood. आपका Inspection हो गया, आपने उसका मेश साइज काउंट किया, फिर आपको पॉलीबैग में कवर करके रख देना है। Place calibrated linear mesh counter on sieve surface at 5 different locations. आप जब भी Inspection करोगे तो आपको Inspection जो है तो 5 लोकेशन में आपको उसका कैलिब्रेशन करना है। Visually measure and calculate number of opening per linear inch using a linear mesh counter as per table first. तो आपको यहाँ टेबल फर्स्ट दिया हुआ है, इसमें आपको रिकॉर्डिंग करनी है किस तरह से। अगर आपकी अप टू 20 मेश sieve है तो number of opening per linear inch, आपको लीनियर इंच sieve के ऊपर रखना है, जितने नंबर ऑफ ओपनिंग आएगी उतना नंबर्स का वो sieve होगा, तो वो 20 ओपनिंग आनी चाहिए। अप टू 60 mesh, number of opening in, तो आपको यहाँ देखना है हाफ इंच में इंटू टू करना है। जितने भी नंबर्स आएँगे number of opening in one by two inch into two करना है, और हंड्रेड है तो number of opening in one by fourth inch into four कर देना है। तो आपको आएगा जो नंबर वो होना चाहिए सिव का। और record the observation of mesh size using linear mesh counter during new sieve inspection as per annexure second. Annexure second मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ, ठीक है। इसके हिसाब से आपको Inspection करके, ठीक है, यहाँ देखो sieve screen inspection record, sieve screen ID, month and year, sieve screen size लिख देनी है यहाँ, Inspection डन ऑन और Inspection ड्यू ऑन, ठीक है। इंटीग्रिटी चेक्स पॉइंट्स क्या क्या है, are the sieve screen code intact, intact है क्या, is the frame moulding cracked, moulding हुआ है क्या, is the moulding और peelings, shredding, any visual, uh, crevices at the mesh frame joint, MOC of the sieve screen, ये सभी पॉइंट आपको चेक करने हैं। इंटीग्रिटी चेक पॉइंट्स क्या क्या है, are the wire broken, any weaving defects, wrinkles है क्या, इरेगुलर ओपनिंग है क्या, go no go screen pass करना है और एमओसी गैस्केट का देखना है। यहाँ देखो ये सिव है तो पाँच लोकेशन दी है, ए बी सी डी और सेंटर का ई, ठीक है। तो ये जो एरो ऊपर गया है वो वार्प है और ये वेफ्ट है, ठीक है। वेफ्ट वार्प मतलब इस तरह से जो Coding मतलब सिव की जाली जो आती है तो ये वेफ्ट है और ये वार्प है। फिर बाद में लोकेशंस है आपका देखो, ठीक है, A B C D E और एवरेज दिखाना है, ठीक है। तो ये डन बाय और ये चेक्ड बाय, ये है आपका लीनियर मेश काउंट, ये लीनियर मेश काउंटर है और ये नॉमिनल अपर्चर है और ये आपके गो नो गो वाले जो इसमें पिंस आते हैं जो स्क्रीन के लिए पास करके हम लोग चेक करते हैं। यहाँ इस आ, फोटो में आपको मैं डिटेल में दिखाता हूँ। ये देखो पेन माइक्रोस्कोप है, लीनियर मेश काउंटर है यहाँ, और ये आपका बॉक्स है जो Inspection किट का बॉक्स आता है, और ये जो गो नो गो गेज वाले पिंस है, ठीक है, और ये nominal aperture, calibrated nominal aperture है विथ मैग्नीफाइंग ऑफ एट एक्स। तो ये था आपका Inspection किट का बॉक्स, जिसमें आपको किस तरह से Inspection करना है ये सभी इसमें दिया गया है। तो ये हो गया Inspection. फिर जैसे हो जाएगा तो आपको अनेक्सर सेकंड में लिख देना है, ठीक है। Mesh size of new sieve specified by manufacturer shall match with the mesh size measured by using a linear mesh counter. ये जो आप sieve का स्क्रीन का Inspection करोगे तो उसका जो नंबरिंग आएगा तो वो नंबर आपको जो मैन्युफैक्चरर ने स्पेसिफाइड किया है उसके साथ मैच होना चाहिए। अगर नहीं होता है, कुछ डिफेक्ट्स आते हैं तो आपको if new sieve fail during inspection, reject it and inform to engineering store, manufacturer for necessary action और रिप्लेसमेंट। अगर आपको रिप्लेस करना है तो कर सकते हो, जिससे लिए हो, जिस मैन्युफैक्चर, मैन्युफैक्चर से लिए हो उनको आपको इंटीमेट करके रिप्लेस कर सकते हो। अब देखेंगे कि procedure for Inspection of screen. अभी ये हमने देखा वो था sieve का, अभी स्क्रीन का किस तरह से करना है। Transfer a new clean screen near to inspection kit, check the details specified on clean status label affix on screen. Label के साथ आपको चेक करना है। Visually inspect the new screen for integrity, stain, surface finish and physical appearance. आपको जब भी स्क्रीन लेते हो तो इंटीग्रिटी, स्टेन, सरफेस फिनिश और फिजिकल अपीयरेंस आपको चेक करना है। If any defects observe, reject such screen in inform to engineering department, manufacturer for necessary action और रिप्लेसमेंट। अगर आपको रिप्लेस करना है तो जिससे, जिस मैन्युफैक्चरर से आपने लिया है उसको इन्फॉर्म करना पड़ेगा और रिप्लेस करना पड़ेगा। अगर वो देता है तो हो सकता है कि मैन्युफैक्चरर आपको ना दो तो आपको वो फिर रिजेक्ट करके डिस्ट्रॉय करना पड़ेगा और दूसरी sieve हो या स्क्रीन हो दूसरी ऑर्डर करनी पड़ेगी। Check the details of specified in MOC certificate and same shall be recorded in annexure second. Either okay or not okay. Not okay मतलब रिजेक्ट हो गई। Record the observations of new screen inspection as per annexure second. जो annexure second था मैंने आपको यहाँ दिखा दिया है, तो इसके हिसाब से आपको sieve और स्क्रीन का दोनों का रिकॉर्डिंग कर देना है। Screen shall, screen size shall the aperture perforation size measured in mm. Screen का अपर्चर साइज और परफोरेशन mm में गिनना है। Calibrated go and no go gauges are use for inspection of a new screen. जो ये यहाँ गेजेस दिए हैं, पिन्स है, उसको यूज करना है। Remove new screen To be inspected from polybag and transfer it to on S S table. S S table पे रख के आपको pass go no go gauges through the aperture on a screen surface. For example यहाँ दिया है चार एम एम की आपकी समझ लो स्क्रीन है, ठीक है, चार एम एम की स्क्रीन में 3.9 mm go gauge shall pass through the aperture and 4.1 mm no go gauge shall not be passed through the aperture on a screen, indicating screen size 4 mm. 3.9 mm की पिन अंदर जानी चाहिए जो उसके परफोरेशंस है, होल है उसमें, और 4.1 mm का जो नो गो गेज है वो नहीं जाना चाहिए। तब आप बोल सकते हो कि वो जो स्क्रीन है चार एम एम की है। Screen size of a new screen specified by manufacturer shall match with the screen size measured using go and no go gauges. तो जैसे आपने यहाँ कंफर्म किया कि ये स्क्रीन चार एम एम की है, तो आपका जो उसका सर्टिफिकेट होगा उस पर भी वो चार एम एम की ही होनी चाहिए। अगर मिसमैच हो रहा है तो आपको वो रिप्लेस करनी पड़ेगी। Record the observation of screen size using go and no go gauges during the new screen inspection as per the annexure second. तो फिर आपने जैसे Inspection किया तो जो अनेक्सर सेकंड है इसमें आपको उसका रिकॉर्ड कर देना है। Measure the screen size using go and no go gauges at five different locations on screen surface. जैसे कि सिव के लिए था वैसे ही सेम स्क्रीन के लिए है। If new screen fails during inspection, reject it and inform to engineering store manufacturer for necessary action or replacement. अभी यूजेस देखना है हमको। Issue the sieve screen area to area where it shall required after certifying integrity. आपको इशू कर देनी है सीव हो या स्क्रीन हो एरिया के लिए इंटीग्रिटी चेक करके। Observation, observe the integrity before starting and after completion of every batch and record the observations in BMR. आपको before and after integrity check करनी है, BMR में लिखनी है। Record the screen integrity after completion of campaign batch manufacturing in annexure third and annexure four. तो ये अनेक्सर मैंने यहाँ आपको दिया है। सीव या स्क्रीन साइज यहाँ लिख देना है, सीव स्क्रीन आईडी नंबर लिख देना है, ठीक है। डेट आई, प्रोडक्ट का नाम आ गया, बैच नंबर आ गया, कौन से एरिया में यूज हुआ वो आ गया, ठीक है। उसके बाद फिर बिफोर इशुएंस इंटीग्रिटी स्टेटस, फिर बाद में इशूड बाय किसने किया, sign and date, checked by sign and date. Retrieval में आएगा after use integrity status okay not okay. Not okay मतलब डैमेज हो गई, आपको डिस्ट्रॉय करना पड़ेगा। रिट्राइव्ड बाय किसने किया, sign and date, checked by किसने किया, साइन एंड डेट और रिमार्क। अनेक्जर 4 यहाँ दिया है sieve and screen utilization record. ये हो गया issuance record, issuance and retrieval. अब ये हो गया यूटिलाइजेशन रिकॉर्ड, अनेक्जर 4 है। इसमें साइज लिख देना है Sieve & Screen का, आईडी नंबर लिख देना है, डेट, प्रोडक्ट का नाम, बैच नंबर, एरिया कौन से एरिया में यूज हुआ, before use integrity status okay not okay, और यहाँ आएगा फ्रॉम टू यूटिलाइजेशन, कहाँ से, किस डेट से, कौन से टाइम से कौन से टाइम तक लिया, done by sign and date, checked by sign and date. और Cleaning में फ्रॉम टू कब से कब तक Cleaning की, टाइप ऑफ Cleaning यहाँ लिख देनी है, डन बाय किसने किया, चेक्ड बाय किसने किया, और after use integrity status okay not okay और रिमार्क। ये यूटिलाइजेशन रिकॉर्ड आ गया। मतलब कि आप अगर Sieve & Screen एरिया में लेके जाते हो तो यूटिलाइजेशन रिकॉर्ड आपको हर प्रोडक्ट का, हर बैच का लिखना है। Officer executive production shall issue clean sieve screen as specified in BMR. आपको जो प्रोडक्ट लेना है उसका बीएमआर लाना पड़ेगा, उसके हिसाब से आपको Sieve & Screen इशू करनी पड़ेगी। Remove, remove sieve screen from respective area, trolley और कैबिनेट। यूज हो गया तो आपको निकाल देना है। Officer executive production shall record the issuance details of sieve screen as per the annexure third. Transfer the issued sieve screen to respective area with trolley as per requirement. आपको फिर उसको लेके आपको जो एरिया में चाहिए उसके एरिया में लेके जाना है। Use sieve screen as per specified in BMR. BMR में जो नंबर दिया है उसके हिसाब से आपको Sieve & Screen यूज करना है। Keep sieve screen in polybag pallet during manufacturing. Trolley है उसमें रख देना है या पैलेट है उस पर रख देना है। इंश्योर करना है, केयर करना है कि उसको शार्प ऑब्जेक्ट से टच ना हो, डैमेज ना हो। Officer executive production shall record the utilization record of sieve screen as per the annexure 4. Individual logbook shall be used for each sieve and screen utilization record. जितने भी Sieves होंगे, जितनी भी स्क्रीन होगी, उनके लिए इंडिविजुअल लॉग, लॉग बुक इश्यू करना है ताकि कंट्रोल रहे और यूटिलाइजेशन सही से हो। अभी उनकी Cleaning आ गई। टाइप ए Cleaning मतलब कि बैच टू बैच कैसे करना है। Clean sieve screen in respective area after use.
Clean sieve screen with dry lint free cloth, dry मतलब पाउडर ट्रेसेस आपको निकाल देने हैं। Use compress air for cleaning if required, अगर लग रहा है तो लेना है। Visually check the cleanliness and integrity of sieve screen against the light, area में लाइट की अगेंस्ट में चेक करना है। If traces of previous batch material observe then repeat the cleaning, फिर से आपको Cleaning करनी है, एयर मारनी है, ड्राई डस्टर यूज करना है। और record the cleaning details sieve screen as per the annexure 4। तो इसका जो यूटिलाइजेशन रिकॉर्ड था ये वाला, इसमें Cleaning का है तो इसमें आपको वो लिख देना है। टाइप बी Cleaning, तो प्रोडक्ट टू प्रोडक्ट की Cleaning कैसे होती है। Use potable water for cleaning, purified water use करना है, लिंट फ्री क्लॉथ है, नायलॉन ब्रश करना है, ठीक है। तो clean the sieve and screen in respective area after use. First cleaning करना है पोर्टेबल वाटर से, फिर बाद में वेट लिंट फ्री क्लॉथ से डिप इन पोर्टेबल वाटर आपको वाइप आउट करना है। Use the nylon, nylon brush for sieve screen cleaning. Opening should be brushed with the gentle circular motion. जो स्क्रीन है उसके ऊपर थोड़ा नायलॉन ब्रश लेके आपको रब करना है, घिसना है। If any sieve screen shall be difficult to clean, water jet cleaning machine shall be use. अगर आप कोई स्टिकी मटेरियल है तो आपको वाटर जेट मशीन होती है जो प्रेशर से पानी मारती है, तो वो आप यूज कर सकते हो। Finally rinse sieve screen with purified water, dry sieve screen with compress air और एंड ड्राई लिंट फ्री क्लॉथ। फिर बाद में आपको उसको ड्राई कर देना है। Visually check cleanliness and integrity of sieve screen against the light. फिर बाद में इंटीग्रिटी चेक करनी है। If traces of previous batch material observe then repeat the cleaning. फिर आपने जैसे पहले Cleaning किया था वही प्रोसेस आपको फिर से करना है। Transfer clean sieve screen in polybag, clean label लगाना है, ट्रांसफर ट्रॉली में करना है, रिकॉर्ड डिटेल्स अनेक्जर 4 में लिख देना है। और फिर बाद में जहाँ सीव रखते हो, टूल रूम होगा, वहाँ इन्वेंट्री एरिया होगा, उसमें आपको रिटर्न कर देना है। Inventory record, inventory record of sieve screen shall be maintain on first week of every 6 month. मतलब जो इन्वेंट्री करते हो उसकी फ्रीक्वेंसी है एवरी 6 मंथ कर देना है, 6 महीने के फर्स्ट वीक में, एंड वेन एवर रिक्वायर्ड, अगर आपको बीच में भी लगता है तो कर सकते हो। Integrity record, observe the integrity before starting and after completion of every batch and record the observations in BMR and record the sieve integrity after completion of campaign batches manufacturing in an annexure 3 and 4. इसमें आपको लिख देना है। Destruction किस तरह से करना है अभी, अगर कोई सीव या स्क्रीन इंटीग्रिटी में फेल्स होती है, डैमेज होती है, तब If sieve screen loses integrity or any defects observed, operator production shall inform to officer executive production. Operator officer को बोलेगा या एग्जीक्यूटिव को बोलेगा। Transfer damage sieve screen into the polybag and affix status label on it. ठीक है, स्टेटस लेबल लगाना है। Transfer damage sieve to scrap area and cut into the multiple pieces of with scissor. आपको सीव को काट देना है सीजर के सहायता से। Transfer the damage screen to the scrap area and deshape it with hammer. फिर बाद में हैमर का यूज करके डीशेप करना है। फिर बाद में पॉलीबैग में रख के स्क्रैप लेबल लग, लगा के उसको भेज देना है। Record the destruction details of damage sieve screen as per the annexure 5। यहाँ अनेक्सर 5 है जो Destruction रिकॉर्ड है। Officer above IPQA shall verify the destruction details of damaged sieve screen and sign in the verified by column and of sieve and screen destruction record as per the annexure 5। जो annexure 5 है sieve screen destruction record, इसमें आपको एंट्री मारनी है, फिर IPQA का साइन लेना है। सीरियल नंबर है, इसमें डेट है, यहाँ आइटम है सीव या स्क्रीन है तो यहाँ सीव लिखनी है, आईडी लिखना है उसका और रीजन लिखना है, क्यों, किस तरह से क्यों डैमेज हो गई। सीव है तो सीव का लिखना है, स्क्रीन है तो स्क्रीन का लिखना है। तो ये था Destruction. और इस तरह से दोस्तों ये अपना टॉपिक यहीं पे ख़त्म होता है। इसके आपके दिमाग में अगर कोई भी इसके अगेंस्ट में इस टॉपिक के रिलेटेड कोई डाउट्स है तो प्लीज़ आपके डाउट्स कमेंट सेक्शन में लिखना मत भूलिए। Thanks for watching दोस्तों, और करते रहो हैश interviewkitaiyari। Please put your doubts in a comment section. और दोस्तों जो मेरे चैनल का नोटिफिकेशन है प्लीज़ उसको नोटिफिकेशन पे क्लिक कर देना ताकि आपको पता रहे कि Ram fajge क्या कर रहा है। जय हिंद, जय भारत।